गाइस, जीएस पेपर 2 के काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक की हम लोग चर्चा करेंगे। OPEC के बारे में हम लोग बात करेंगे और OPEC प्लस के बारे में बात करेंगे। फिर समझेंगे कि ये टॉपिक OPEC का न्यूज में हमें क्यों देखने को मिला। OPEC मतलब कि Organization of the Petroleum Exporting Countries, petroleum निर्यातक देशों का संगठन। तो देखो, OPEC के नाम से ही समझ में आ रहा है कि ये एक ऐसा संगठन है, एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है उन कंट्रीज का जो कि पेट्रोलियम को एक्सपोर्ट करती हैं। तो आपको ध्यान में रखना है कि ये संगठन का गठन हुआ था, बनाया गया था, स्थापित किया गया था इराक के अंदर, राइट। इराक बगदाद में हुआ था। एक एग्रीमेंट साइन हुआ था 1960 में, 1960 में, 5 कंट्रीज के द्वारा। ये कंट्री कौन सी कौन सी हैं तो इनके नाम थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। Iran, Saudi Arabia, Kuwait, Iraq, Venezuela. तो ये 5 कंट्री और ये फाउंडर मेंबर्स हम लोग को देखने को मिलती हैं OPEC की, राइट। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। और OPEC एक परमानेंट इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, स्थायी अंतर सरकारी संगठन है। और गाइस, OPEC का ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका उद्देश्य क्या है? तो अपने सदस्य देशों के मध्य पेट्रोलियम नीतियों का समन्वय और एकीकरण करना, यानी कि कोऑर्डिनेट करना, यूनिफाई करना पेट्रोलियम पॉलिसीज को मेंबर कंट्रीज के अमंग। और उपभोक्ता राष्ट्र जो है, जो कंज्यूमिंग नेशन जो है, जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट का इंपोर्ट कराते हैं, उनके लिए पेट्रोलियम की सफल आर्थिक और नियमित आपूर्ति सुनिश्चित करने हेतु तेल बाजारों का स्थिरीकरण सुनिश्चित करना, कि जो तेल बाजार जो है, ऑयल मार्केट जो हम लोग को देखने को मिलता है, तो उसको स्टेबल बना के रखना, राइट। किनके लिए? जो कंज्यूमिंग नेशंस हैं, यानी कि जो कंट्रीज पेट्रोलियम को इंपोर्ट कराती हैं, तो उनके लिए भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि पेट्रोलियम के प्राइसेस जो है वो एकदम ज्यादा हाई जो है वो आपने कर दी है, आपस में मिलकर दिया। कुछ ही कंट्री है जिनके पास हमें पेट्रोलियम देखने को मिलता है, राइट, जो पेट्रोलियम को एक्सपोर्ट करते हैं, राइट। तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये जो है वो पक्षपात करना शुरू कर दें, राइट, किसी कंट्री को महंगे में दे, किसी को सस्ते में दे, अपनी फ्रेंडली कंट्रीज को सस्ते में दे, जो फ्रेंडली कंट्री नहीं है उसको बहुत महंगे में दे। तो इससे जो कंज्यूमिंग नेशंस है उनको प्रॉब्लम आएगी, राइट। और सप्लाई चेन जो है वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की बरकरार रखना, स्टेबल रखना, तो ये ऑब्जेक्टिव OPEC का हम लोग को देखने को मिलता है। इवन कि जो लोग ऑयल इंडस्ट्री में इन्वेस्ट करते हैं उनको भी एक फेयर रिटर्न मिलना चाहिए। इस चीज को सुनिश्चित करने का उद्देश्य जो है वो इस संगठन का हम लोग को देखने को मिलता है। तो ये 3-4 पॉइंट्स आपको ध्यान में रखना है। और इसका हेडक्वार्टर OPEC का कहां पर है? तो वियना ऑस्ट्रिया में इसका हेडक्वार्टर हम लोग को देखने को मिलता है। और OPEC की मेंबरशिप जो है वो सभी कंट्रीज के लिए ओपन है, राइट। और ऐसी सभी कंट्रीज के लिए ओपन है, इसमें दो चीज ध्यान में रखनी है कि वो कंट्री होनी चाहिए, दो कंडीशन है। पहली कंडीशन तो ये है कि वो कंट्री ऑयल एक्सपोर्टर हो, यानी कि तेल का निर्यात करे, और दूसरी चीज इस पर्टिकुलर OPEC के जो आइडियल्स हैं, यानी कि इस ऑर्गेनाइजेशन के, इस संगठन के जो आदर्श जो है, आइडियल्स जो है, उसको वो कंट्री शेयर करती हो, राइट। तो ये दो एलिजिबिलिटी कंडीशन आपको ध्यान में रखनी है OPEC की मेंबर बनने की। सिंपल सी ऑयल एक्सपोर्टर होनी चाहिए वो कंट्री, और दूसरी OPEC के जो आइडियल्स हैं, आदर्श हैं, या फिर आप कह सकते हैं कि जिस अभी उद्देश्य के बारे में हमने बात करी, तो उस उद्देश्य को फुलफिल करने के लिए अगर वो कंट्री एग्री हो रही है तो फिर वो कंट्री OPEC का हिस्सा बन सकती है। अब सवाल ये उठता है OPEC के बारे में तो ये हमने पूरी चीज जानकारी ले ली, अब OPEC प्लस क्या है? तो कच्चे तेल का उत्पादन करने वाले देशों का एक गठबंधन है OPEC प्लस, और गठबंधन वर्ष 2017 से तेल बाजारों में की जाने वाली आपूर्ति में सुधार कर रहा है। तो ये OPEC प्लस जो है वो अलायंस है, राइट, क्रूड प्रोड्यूसर्स का, राइट। तो OPEC countries जो हम लोग को देखने को मिलती हैं, आप ये कह सकते हो OPEC कंट्री प्लस उनकी अलाइज, यानी कि उनकी और फ्रेंडली कंट्रीज, तो ये मिलकर OPEC प्लस जो है वो बनाती है। OPEC प्लस में कौन सी कौन सी कंट्री है ये हमें देखने को मिलती है? Azerbaijan, Bahrain, right, Brunei, Kazakhstan, Malaysia, Mexico, Oman, Russia, South Sudan और सूडान। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। कभी कभी डायरेक्टली प्रीलिम्स में पूछ लिया जाता है कि OPEC प्लस कंट्री में से बताइए इन फलाना ऑप्शन में से कौन सी कंट्रीज इसकी मेंबर है, तो ये चीज आपको थोड़ी सी ध्यान में रखनी है। और देखिए गाइस, जब भी मैं आपसे लोकेशन की बात करूं, राइट, कि ये फलाना कंट्री जो है वो मेंबर कंट्री है, या किसी भी लोकेशन का अगर मैं जिक्र करूं, तो आपकी एक हैबिट आपको बनानी है कि आपकी स्टडी टेबल के जस्ट अपोजिट, जस्ट सामने वाली जो दीवार है, वहां पर आपको एक बड़ा सा मैप जो है वो लगाना है। और जैसे ही मैं बोल रहा हूं किसी कंट्री का नाम ले रहा हूं, तुरंत आपको मैप की तरफ जो है वो देखना और लोकेट करना है उस पर्टिकुलर कंट्री को। तो इस तरीके से आपको प्रैक्टिस करना बहुत ज्यादा जरूरी है। और OPEC प्लस जो है गाइस, ये टॉपिक न्यूज में इसलिए आया क्योंकि चाइना जो कि दुनिया का लार्जेस्ट क्रूड इंपोर्टर है, राइट, तो ये कमिट नहीं कर रहा है कि ये अपने रिजर्व से ऑयल को रिलीज नहीं करेगा। एक्चुअली बैकग्राउंड में थोड़ा सा आपको समझाता हूं। तो यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट जॉय बिडेन, इन्होंने अनाउंस किया था कि जो भी कंट्रीज, राइट, जो ऑयल को कंज्यूम करती है लार्ज लेवल पर, जैसे कि इंडिया, जापान, चाइना, राइट, तो ये कंट्री भारी मात्रा में इंपोर्ट कराती है ऑयल को, तो और इनके पास एक रिजर्व भी होता है, स्ट्रेटेजिक रिजर्व, यानी कि अपने पास तेल को जो है वो अलग से बचा कर रखती है कि कभी कोई सप्लाई चेन डैमेज होती है, यानी कि कभी कुछ ऐसी स्थिति बनती है कि इनके पास इंपोर्ट नहीं हो पा रहा, इंपोर्ट नहीं करवा पा रहे ऑयल को, तो इनके पास ऑलरेडी एक रिजर्व होता है, राइट, कि जिस रिजर्व पे ये तेल जो है वो रखते हैं और जरूरत आने पर इस रिजर्व से तेल जो है वो निकालते हैं, राइट, तो मेंटेन करते हैं रिजर्व को। तो यूनाइटेड स्टेट्स ने कहा कि आज की डेट में ऑयल के प्राइसेस बहुत ज्यादा बढ़ गए, राइट, 60% से ज्यादा बढ़ गए as compare to last year, और ये फास्टेस्ट इंक्रीज है सन 2000 से, यानी कि सन 2000 से सबसे ज्यादा ऑयल के प्राइसेस अभी अभी बढ़े हैं। अब कैसे बढ़ गए हैं? तो ऑब्वियस सी बात है कि लॉकडाउन के कारण हमें देखने को मिला कि सप्लाई चेन जो है वो डिसरप्ट हो गई थी, जिसके कारण से तेल की कीमतें जो है वो इंक्रीज हो गई हैं, बढ़ गई हैं। तो यूनाइटेड स्टेट्स ने सभी कंट्री से कहा था कि भैया आप अपने मतलब अभी आप इंपोर्ट मत कराओ, आप अपने स्ट्रेटेजिक रिजर्व से एक काम करो कि वो तेल को जो है वो दूसरी डेवलपिंग कंट्रीज को दो या फिर उसका उपयोग करो, राइट, कि जिससे कि क्या होगा कि मार्केट में स्टेबिलिटी आएगी। क्योंकि अभी प्रॉब्लम जो है वो क्या हम लोग को देखने को मिल रही है कि डिमांड और सप्लाई में इशू हो गया है। अब बात को समझिए, डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है, राइट, क्योंकि सप्लाई चेन डैमेज हो गई, तब क्या होगा, प्राइसेस हाई होंगे, प्राइसेस बढ़ेंगे। और पेट्रोलियम की डिमांड तो आप जानते ही कि हाई रहती ही है, तो प्राइस इसी के कारण बढ़ रहे हैं और सप्लाई जो है वो पर्याप्त नहीं हो पा रहा है। तो ये कहा जा रहा है कि जितनी भी कंट्रीज हैं वो मिलियंस ऑफ बैरल्स जो है वो ऑयल का अपने स्ट्रेटेजिक रिजर्व से उसको रिलीज करें, या फिर बाहर अपने मार्केट में जो है वो रिलीज करें, या फिर आप दूसरी जो डेवलपिंग कंट्रीज हो उन तक जो है वो पहुंचाएं, दूसरे कंज्यूमिंग नेशन तक जो है वो पहुंचाएं। तो बट अभी चाइना जो है वो उस चीज पर एग्री नहीं कर रहा है, that's why ये टॉपिक न्यूज में हमें देखने को मिला। और गाइस यूनाइटेड स्टेट्स का जो ये संकेत हम लोग को देखने को मिल रहा है, यानी कि ये यूनाइटेड स्टेट्स ने ये वाली बात जो डेवलपिंग कंट्री से कही है, तो ये एक प्रकार से ये संकेत दे रही है, डायरेक्शन दे रही है OPEC को, पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन और उसके सहयोगी, जिसे हम लोग OPEC प्लस कहते हैं, है ना, दोनों के बारे में अभी हमने चर्चा करी, OPEC और OPEC प्लस के बारे में। तो यूनाइटेड स्टेट्स OPEC प्लस से ये कह रहा है कि अभी जो ये एक एग्रीमेंट लेकर आने वाली है, राइट, कि जिस पर ये डील करेंगे कि हर महीने 4 लाख बैरल हर दिन जो है वो प्रोडक्शन करेंगे, उत्पादन जो है वो करेंगे पेट्रोल का, तो इस पर ये विराम लगाएं, इस पर थोड़ा सा रोक लगाएं, पॉज करें अपने इस डील को, अपने इस एग्रीमेंट को। मतलब OPEC प्लस एक एग्रीमेंट कर रही है कि हर दिन 4 लाख बैरल जो है ये प्रोड्यूस करेगी पेट्रोलियम को, राइट, तो उसको बोल रहे हैं कि अभी उस पर आप पॉज लगाएं, राइट। बट ये संगठन इस पर कोई विचार नहीं कर रहा है, OPEC प्लस इस पर कोई विचार नहीं कर रहा है। बट मेनली जो है वो आपको जानकारी जो होनी चाहिए थी वो OPEC प्लस के बारे में, OPEC के बारे में, जिसके बारे में काफी डिटेल में हम लोगों ने डिस्कस किया है।